आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Onion is a modified dash. Onion जो होता है एक मॉडिफाइड डैश है। तो अनियन की अनियन जो जो होता है कुछ ऐसा दिखता है। कुछ रिसर्चर्स मानते हैं कि अनियन जो होता है ये मॉडिफाइड लीफ होता है, मॉडिफाइड लीफ होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसका जो ये लेयर्स हैं, ये लेयर्स जो होती है लीफ की लेयर्स की तरह लगती है। जो स्ट्रक्चर है इसका, ऐसा ही जो स्ट्रक्चर है ये लीफ की तरह दिखता है। तो कुछ रिसर्चर्स जो है वो मानते हैं ये मॉडिफाइड लीफ है, but major of the researchers जो बोलते हैं वो क्या बोलते हैं कि ये एक मॉडिफाइड स्टेम है, मॉडिफाइड स्टेम है। इसकी जो इस मॉडिफिकेशन है, मॉडिफाइड स्टेम जो है, इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है बल्ब। इसकी क्योंकि शेप जो होती है एक बल्ब जैसी होती है, इसलिए इसको नाम दिया गया है बल्ब का। अब बात होती है कि अनियन जो है वो मॉडिफाई करके बल्ब क्यों बनाता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यूजुअली जो मॉडिफाइड स्ट्रक्चर होते हैं ये ग्रो करते हैं अंडरग्राउंड, अंडरग्राउंड इनकी ग्रोथ होती है। तो जो अंडरग्राउंड ग्रो करते हैं, स्वेल कर जाते हैं अपने अंदर, जब ये स्वेल कर जाते हैं स्ट्रक्चर, जो यूजुअली स्टेम होती है वो ऐसी थोड़ी दिखती है, स्टेम ऐसी बिल्कुल भी नहीं दिखती। तो ये जो, जो मॉडिफाइड स्ट्रक्चर होते हैं स्वेल कर जाते हैं। स्वेल इसलिए करते हैं क्योंकि इनका पर्पस हो जाता है स्टोरेज का। अब ये स्टोर करके क्या रखते हैं? स्टोर करके रखते हैं बहुत सारे मिनरल्स एंड बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स को, मिनरल्स एंड न्यूट्रिएंट्स को स्टोर करके रखते हैं। तो ये होता है कि जब भी कभी जो प्लांट है, जब उसको अनफेवरेबल कंडीशंस देखने को मिलेंगी, ऐसी कंडीशन जिसमें जो प्लांट है वो मिनरल्स नहीं बना पा रहा, एनवायरनमेंट से मिनरल्स नहीं ले पा रहा, तो इन कंडीशंस को सर्वाइव करने के लिए प्लांट के पास पहले से बहुत सारा भंडारा होता है इन मिनरल्स का एंड न्यूट्रिएंट्स का, जिसके थ्रू वो सर्वाइव कर लेता है इस अनफेवरेबल सीजन को। तो इसलिए जो है स्टोरेज के पर्पस के लिए इन बल्ब्स का यूज़ किया जाता है। फर्दर मोर, क्योंकि अंडरग्राउंड होता है ये सारा जो स्टोर्ड मिनरल एंड न्यूट्रिएंट होता है, तो ये इसको प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करवाता है। किससे प्रोवाइड करवाता है प्रोटेक्शन? जो हर्बीवोर्स होते हैं, जो प्लांट ईटिंग एनिमल्स होते हैं, उनसे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाता है इनके स्टोरेज ऑर्गन्स को। तो इसलिए मोस्ट ऑफ द टाइम जो स्टेम होती है वो मॉडिफाई करके स्टोरेज का पर्पस करने लगती है। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कि अनियन जो है वो क्या है, एक मॉडिफाइड स्टेम है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।